ओलिंपिक होकी के गोल्ड मेडल विनर M.K. कौशिक हमें बताएंगे भारती टीम को वर्ल्ड कप होकी में कैसे गोल्ड मेडल जीतना है कौशिक साब आपसे जानना चाहूंगा कि पहले दो मैच जो आपने देखा तो किस तरह का लगा भारती टीम और यहां से कैसे किस तरह का अप्रोच रहना चाहिए भारती टीम देखिए जो होकी इंडिया का प्लानिंग चला है उसमें वर्ल्ड कप के टाइम टीम को पीक पे पहुंचने का प्लानिंग बहुत अच्छा लग रहा है पहला मैच जो साउथ अफरीका जीता है 5-0 वो भी एक हमारा रिकॉर्ड विक्ट्री है और विक्ट्री नहीं है बलकि पूरा गेम को डॉमिनेट किया है और मॉर्ण टेक्निक्स टेक्टिस से खेला है वो हमने पूरे सभी प्लेयर्स में देखा रोइंग सप्चिशन को भी अलांपिक सिर्व मैडिस टीम है उससे भी हमारा कल गेम फर्स टू कॉर्टर में थोड़ा सा बेल्जियम का परेंड रहा जिसमें अगुल की लिड भी लेकि थोर और फोर कॉर्टर इंडिया ने पूरा डॉमिनेट किया वो इस पी करता है कि लेवल आफ फिटनेस के साथ सा यंग टीम ने बहुत जल्दी अडॉप किया है इसमें यह उन्य प्लेश यंग हो और उसके टीम इतनी यांग एज की एज की आब्रेज चीम खेल रही हो मैं आसमासता हूं उसकी पर्फॉमेंस कल बहुत उंदा रही है उसलिए से मैसमासता हूं कि टीम ने राइट टैम पर पीक पकड़ा है और उमीद है कि इस बार हम बहुत अच्छा प्रश्चन करेंगा रिकॉर्ड ब्रिक प्रश्चन होगा ऐसा मेरको अमीद है पर हर मैच इंपार्ट है जैसे कोछ रिंदर भी बोलते हैं कि हर मैच इंपार्ट है कोई भी मैच हम लाइडिय नहीं रहे सकते अब दोनों मैच खतम हो चुके हैं थर्ड मैच जो कि हमारा इंपार्ट मैच है कैनड़ा से जो की बहुत फसा के टीम खेलती है लास्ट तेम हमसे ड्रॉ भी खेले थे पर अब मुझे उमीद है कि अससे नहीं आएगी हम इसके विरूद भी ज्यादा गोल कर पाएंगे और अभी जो क्रॉस ओवर फेज है उसमें खेला नहीं होगा नमबर वन पे आके वो क्रॉस ओवर अवाइड करना है डिरेटली क्वार्टर फानल में आना यह हमारा इम है और हुगा बीचीव यह है एबीबी नियूज आपको रखे आगे